RD एप्लीकेशन में हमें Path Replay Feature मिलता है। हम जैसे ही Path Replay टैब पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर हमें मैप के नीचे स्टार्ट टाइम और एंड टाइम दिखता है। हम स्टार्ट टाइम पर क्लिक करेंगे और जिस दिन से रिप्ले देखना है, उस तारीख और दिन को सेट कर लेंगे। हमने 8 सितंबर डेट सेलेक्ट किया है और स्टार्ट टाइम हमारा ऑलरेडी सेलेक्टेड है। यदि आप इसे बदलना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अब हम सेट पर क्लिक करेंगे और अब हमें एंड डेट और टाइम को सेट करना होगा, जहां तक का हम Path Replay देखना चाहते हैं। इसके लिए हम एंड डेट पर क्लिक करेंगे। हमने एंड डेट 10 सितंबर रखा है और यहाँ से हम हमारा एंड टाइम भी सेट कर लेंगे। हमने यहाँ बारह बजकर तिरपन मिनट सेलेक्ट किया है। हम यहाँ पे लोड बटन पर क्लिक करेंगे और जैसे ये लोड होता है, हमें एक पाथ शो होता है कि हमारी गाड़ी किस लोकेशन से स्टार्ट हुई है और किस लोकेशन पर एंड हुई है। जैसे ही हम इसको प्ले करते हैं, हमें यहाँ पर ऑप्शन शो होते हैं कि हम अपनी गाड़ी का जो रिप्ले है कितनी स्पीड में देखना चाहते हैं। हम नॉर्मल स्पीड में भी देख सकते हैं, जो कि स्पीड में थोड़ा स्लो चलता है, और फास्ट स्पीड में भी देख सकते हैं, जिससे कि हम अपना Path Replay जल्दी देख सकते हैं। जैसे कि हम देख रहे हैं, अब यह मूव कर रहा है, वैसे ही हमारा Path Replay दिखने लगेगा। यहाँ पर हम देख रहे हैं हमारा करंट टाइम चल रहा है, टोटल डिस्टेंस दिखाई दे रहा है, डेट एंड टाइम दिखाई दे रहा है और स्पीड भी शो हो रही है।